हेलो दोस्तों, आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ, ये कहानी है जुड़वा बेहनों के जादूरी लेंगे की तो चलिए दोस्तों, देखते हैं आज की ये कहानी कुछ समय पहले एक गाँ में नैना और सुनैना नाम की दो जुड़वा बेहने अपनी चाची के साथ रहा करती थी क्योंकि बच्पन में ही नैना और सुनैना के माता पिता की सरक दूरखटना में मौत हो गई थी इसलिए नैना और सुनैना अपने पिता के छोटे भाई शामला के घर पर ही रहा करती थी नैना और सुनैना की चाची मोहिनी बहती चलाग और चतुर थी नैना और सुनैना के आने के बाद मोहिनी ने अपने घर की नौकरानी को भी काम से निकाल दिया था और वो दोनों बेहनों से नौकरानी की तरह काम करवाती थी मोहिनी की भी एक बेटी थी जिसका नाल कोयल था मोहिनी कोयल से बहुत प्यार करती थी एक दिन कोयल अपनी मा से कहती है मॉम मुझे ब्रैंड़ लहंगा चाहिए मुझे अपनी दोस्त गारी की शादी में जाना है मैं चाहती हूँ कि मेरे लहंगी के सामने कोई टीक ना सके क्यू दही मेरी बेटी मैं तुझे महंगा और ब्रैंडेड लहंगा दिलाऊंगी और अगले ही दिन मोहिनी अपनी बेटी के लिए ब्रेंड़ लेंगा ले आती है मोहिनी कोयर की हर जित पूरी करती है लेकिन नैना और सुनैना के लिए कुछ भी नहीं लाती थी ये सब देखकर नैना और सुनैना बहुत ही उद्धास हो जाती है नैना अपनी बेहन सुनैना से कहती है तुनैना मुझे भी सुन्दर सुन्दर कपड़े पहनने का बहुत मन करता है अगर हमारे माता पिता जिन्दा होते तो हमें कितने सारे सुन्दर सुन्दर फ्रॉक दिलवा देते न हाँ मेरी प्यारी बेहन अगर हमारे माता पिता जिन्दा होते तो हमें ये दिन नहीं देखने पड़ते लेकिन कोई बात नहीं ऐसे ही दिन पीट रहे थे एक दिन शामलाल शहर से वापस आता है और वो नैना और सुनैना के लिए सुन्दर सुन्दर कपड़े लेकर आता है और कोयल के लिए भी एक सुन्दर सी फ्रोक लाता है की तब ही कोयल की सुन्दर फ्रोक देखकर नैना बोलती है चाचा जी मुझे ये फ्रोक अच्छी नहीं लग रही मुझे कोयल दीदी की वो ब्लैक वारी फ्रोक बहुत अच्छी लग रही है कोई बात नहीं मेरी प्यारी बच्ची तुम ये ब्लैक फ्रॉक ले लो कोयन इस बात से बहुत गुशा हो जाती है कि नैना ने उसके फ्रॉक क्यों ली कोयन और मोहिनी नैना के उपर आप बगूला हो जाती है लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकती थी क्योंकि जब तक उनके चाचा जी घर में रहा करते मोहिनी नैना और सुनैना से अच्छा बरतावी हिया करती थी लेकिन एक दिन कोयन नैना से बगला लेने के बारे में सोचती है और वो नैना से बोलती है ओ नैना क्या तुम किच्चन से च्याकू लेकर आओगी वो मुझे सेथ काटना है हाँ क्यों नहीं मैं अभी लाकर देती हूँ मैना कीचन से चाकू लाकर जब कोयल के हाथ में दे देती है तो कोयल जान भुज़कर अपना हाथ खुद काट लेती है और रोने का नाटक करने लगती है और जोड़ जोड़ से चिला कर कहती है मर गई रे अरे माँ पिता जी जल्दी आईए देखिए इस नैना की बैच्ची ने मुझे माजने की कोशिश की माँ माँ कहा है आप आईए जल्दी कोयल को चिलाते हुए सुनकर सभी मोहिनी और शामलार वहाँ पर पहुच जाते है मोहिनी कोयल के हाँ से निकलता हुआ खून देखकर चौक जाती है और उससे कहती है हाई मेरी बच्ची ये सब कैसे हुआ बेटा माँ इस नैना की बच्ची ने मुझे जान से मालने की कोशिश की सुनिये आप देख रहे हैं आज इसने मेरी बच्ची को मारने की कोशिश की है कल को ये दोनों पहने हमें भी माल सकती है हमने इन दोनों मन्हूसों को अपने घर में रखा पर ये तो देखो ये हम पर ही हमला कर रही है अब खड़े खड़े मेरा मूँ क्या देख रहे हो इन मन्हूसों को इसी वक्त घर से बाहर निकालो आप क्या निकालेंगे रुखिए मैं खुद ही निकालती हूँ कोलल और मोहिनी की बाते सुनकर शाम लाल भी उनकी बातों में आ जाता है और फिर मोहिनी नैना और सुनैना को धक्के मार कर घर से बाहर निकाल देती है बेचारी नैना और सुनैना इस बारे में कुछ कह भी नहीं पाती और चुपचाप अपने चाचा का घर छोड़कर एक जंगल में चड़ी जाती है तब ही नैना सुनैना से कहती है सुनैना हमने अपनी चाची जी का कितना अत्याचार सहा काम करते करते हमारे हाथों में छाले पड़ गए फिर भी उन्होंने वही किया जो उन्हें करना था हमें घर से धक्के मार कर कोयल दीदी ने बाहर निकलवा दिया और चाचा जी के सामने हमें जोटा भी बनवा दिया अब हम कहा जाएंगे कहा रहेंगे सुनैना ऐसा कहकर नैना जोर जोर से रोने लगती है कि तब ही सुनैना देखती है कि एक बुड़ी औरत बहुत साई लगडिया लेकर कहीं जा रही थी तभी सूराना उस बुरी ओरत के पास जाती है और बुरी ओरत की मदद करने के लिए कहती है कि तभी वो बुरी ओरत कहती है बेटा तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद लेकिन मैं बुरीा नहीं हूँ मैं एक परी हूँ मुझे एक चुड़ेल ने अपनी काली शक्तियों से बुढिया बना दिया और वो दिन रात मुझे से काम करवाती है तुम दोनों बहुत अच्छी हो क्योंकि आज तक किसी ने मेरी मदद नहीं की तुम ही मेरी मदद कर सकती हो उस चुड़ेल के पास मेरी जादो ही चड़ी है अगर मुझे मेरी चड़ी मिल जाएगी तो मैं अपने परी रूप में वापस आ जाओंगी लेकिन वो लाना बहुत मुश्किल है बेटा परी जी आप मुसीबत में है और हमारी मार हमेशा समझाती थी कि हमेशा मुसीबत में आई लोगों की मदद कहनी चाहिए यही इन्षानियत होती है कि एक इन्षान दूसरे इन्षान की काम आ सके नैना और सुनैना परी के कहे अनुसार उस चुड़ेल की गुफा में पहुच जाती है और चुपके से पीछे से जाकर उस चुड़ेल के उपर हमला कर देती है और चुड़ेल को पान देती है कि तभी वो चुड़ेल मैना और सुनैना से कहती है देखो देखो तुम दोनों पहले बहुत बड़ी गल्ती कर रही हो तुम दोनों अगर मुझसे हाथ मिला लेती हो तो मैं तुम्हे बहुत सारी धंदालत दूंगी इतनी धंदालत कि तुम्हे कभी किसी चीज की कोई कमी नहीं होगी लेकिन तुम उस बुड़िया परी को ये चड़ी बिलकुल मत देना मैंने बड़ी मुश्किल से ये चड़ी उस से ली है मेरी बर्सों की महरत है ये तो ऐसा बिल्कुल मत करना चुपकर दुष्ट चुड़ेल हमें धन दौरत का कोई लालस नहीं है हम उस परी की मदद करना चाहते हैं और हम जरूर करेंगे इस तरह दोनों बेहने बहुत बहादूरी से उस चुड़ेल से छड़ी लेकर बाहर आ जाती है और कुछ समय बाद छड़ी लेकर उस बूरी परी को दे देती है जैसे ही परी को वो छड़ी मिलती है वो परी वापस अपने परी रूप में आ जाती है और उसके बाद वो अंदोनों बेहनों से कहती है सच में तुम दोनों बेहनों ने धन दौलत का कोई लालच नहीं किया और इमानदारी से मेरी चड़ी लाकर मुझे वापस दे दी अगर तुम चाहती तो उस चुड़ैल की बात मान सकती थी और धन दौलत ले सकती थी अगर तुम दोनों बेहने नहीं होती तो मुझे ये चड़ी कभी वापस नहीं मिल पाती इसलिए मैं तुम्हें दो जादूरी लहंगे देना चाहती हूँ एक लहंगे से तुम्हें बहुत सारी धन दौलत मिलेंगी और कभी किसी चीश से कोई कमी नहीं होगी और ये दूसरा लहंगा तुम दोनों की हर एक इच्छा को पूरी करेगा ये सब सुन कर दोनों बेहने परी को धन्यवाद देती हैं और परी वहां से चली जाती हैं कुछ समय बाद वो जादूई लहंगे से धन दौरत मानती हैं और एक आलिशान घर में आ जाती हैं ये देखकर वो दोनों बेहने बहुत खुशो जाती हैं और दोनों बेहने हसी खुशी राज कुमारियों की तरहां उस घर में रहने लगती हैं और अनाथ और बेसहर लोगों की मदद करती है है लो दोस्तों आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ ये कहानी है जुड़वा बेहनों के जादूई लेंगे की तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज की ये कहानी कुछ समय पहले एक गाउ में नैना और सुनैना नाम की दो जुड़वा बेहने अपनी चाची के साथ रहा करती थी क्योंकि बच्पन में ही नैना और सुनैना के माता पिता की सरक दूरगटना में मौत हो गई थी इसलिए नैना और सुनैना अपने पिता के छोटे भाई शामलान के घर पर ही रहा करती थी नैना और सुनैना की चार्ची मोहिनी बहुत ही चलाग और चतुर थी नैना और सुनैना के आने के बाद मोहिनी ने अपने घर की नौकरानी को भी काम से निकाल दिया था और वो दोनों बेहनों से नौक रानी की तरह काम करवाती थी मोहिनी की भी एक बेटी थी जिसका नाल कोयल था मोहिनी कोयल से बहुत प्यार करती थी एक दिन कोयल अपनी मा से कहती है मॉम मुझे ब्रैंडर लहंगा चाहिए मुझे अपनी दोस्त रानी की शादी में जाना है मैं चाहती हूं कि मेरे लहगी के सामने कोई टीक ना सके क्यों नहीं मेरी बेटी मैं तुझे महंगा और ब्रेंडेड लहगा दिलाऊंगी और अगले ही दिन मोहीनी अपनी बेटी के लिए ब्रेंड़ लेंगा ले आती है मोहीनी कोयल की हर जीद पूरी करती है लेकिन नैना और सुनैना के लिए कुछ भी नहीं लाती थी ये सब देख कर नैना और सुनैना बहुत ही उद्धास हो जाती है नैना अपनी बेहन सुनैना से कहती है तुनैना मुझे भी सुन्दर सुन्दर कपड़े पहनने का बहुत मन करता है अगर हमारे माता पिता जिन्दा होते तो हमें कितने सारे सुन्दर सुन्दर फ्रॉग दिलवा देते न हाँ मेरी प्यारी बेहन अगर हमारे माता पिता जिंदा होते तो हमें ये दिन नहीं देखने पड़ते लेकिन कोई बात नहीं ऐसे ही दिन पीट रहे थे एक दिन शामलाल शहर से वापस आता है और वो नैना और सुनैना के लिए सुन्दर सुन्दर कपड़े लेकर आता है और कोयल के लिए भी एक सुन्दर सी फ्रोक लाता है की तब ही कोयल की सुन्दर फ्रोक देखकर नैना बोलती है चाचा जी मुझे ये फ्रोक अच्छी नहीं लग रही मुझे कोयल दीदी की वो ब्लैक वारी फ्रोक बहुत अच्छी लग रही है कोई बात नहीं मेरी प्यारी बच्ची तुम ये ब्लैक फ्रॉक ले लो कोयन इस बात से बहुत गुशा हो जाती है कि नैना ने उसके फ्रॉक क्यों ली कोयन और मोहिनी नैना समय पहले की बात है सुल्तानपुल राजी के राजा का नाम प्रताप सिंग और उनकी पत्मी का नाम समायरा था दोनों राजा रानी बहुत दयालू और परोबकारी थे उनके खुद के बच्चे नहीं थे लेकिन वो अपने महल में काम कर रहे करमचालियों के बच्चों को बहुत ही प्यार करते थे एक दिन जानी समायरा राजा प्रताप सिंग से कहती है सुनिय जी मुझे बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं फिर भगवान ने हमें बच्चे क्यों नहीं दिये ऐसा कहते हैं कि भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं देर सही सही लेकिन हमें बच्चे जरूर होंगे ऐसे ही दिल भीच रहे थे एक दिन दोनों राजा रानी प्रजा के बीच जाते हैं वही दोनों देखते हैं कि एक जाली मौरत एक छोटे से बच्चे पर अत्याचार कर रही है रानी को सौरत के पास जाती है और उसे डाड़ते हुए कहती है ये क्या कर रही हो तुम इस छोटे से बच्चे को घर से बाहर क्यों निकाल रही हो तुम क्या तुम इसकी जान लेना चाहती हो अगर तुम्हारा बच्चा होता फिर भी तुम यही करती क्या ये लड़का गरीब है इसलिए ये मेरे घर में चोरी करने आया था जूट मत बोलो तुम तुम जाओ यहां से वरना बहुत बुरा आजाम होगा तुम्हारा उसके बाद राजा वहां पर अपने स्पाईयों के साथ आ जाते है इतने सारे सिपाईयों को एक साथ देख कर वो और अरत बहुत डर जाती है और वहां से जल्दर से भाग जाती है रानी उस बच्चे को डरा हुआ देखकर उसको संजाती हुए कहती है डरो मत प्यारे बच्चे अगर तुम्हारी मान नहीं है तो क्या हुआ मैं हूना तुम्हारी रक्षा के लिए भूख लगी है क्या तुम्हें कुछ खालो बेटा ये लो फिर रानी उस बच्चे को खाने के लिए खाना देती है, वो बच्चा बहुत भूका था, इसलिए जट पट सारा खाना खत्म कर देता है, उसके बाद राजा रानी अपने महल में लोट जाते हैं, ऐसे ही कुछ शमय बीच जाता है, और रानी समाया गर्धुवती हो जाती है, महल में ऐसा माहोल था, कि मालो उजड़े चमन में फूल खिल गया हो, हर तरफ बस खुशियां ही खुशियां फैले थी, राजा प्रताप सिंग, खुशी से अपनी रानी को कहते हैं, रानी साहिबा, मैंने कहा था ना, कि भगवान के घर देर है, अन्धेर नहीं, अब हमारे महल में भी बच्चों की किलकारी गूजेगी, इस तरह से दोनों राजा रानी बहुत खुश होते हैं, और नौ महीने पीच जाते हैं, और रानी समायरा एक प्यारी सी बच्ची को जन्म देती हैं, सारे महल में उत्सव जैसा मामोर होता है, और राजा प्रताफ सिंग अपने सारे राज में कपड़े और सोने के सिक्के बटवाते हैं, राजा राणी की बच्ची दिखने में बहुत ही खूपशूरत होती है और उसमें सोने का एक नूर होता है इसलिए दोनों उसका नाम महिक रखते हैं ऐसे ही हसी किसी दिन पीट रहे थे एक दिन राणी समायरा अपनी बेपी महिक को नदी के पास घूमारे के लिए लेकर जाती है अचानक बहुत देश वारिश होने रगती है जिससे राणी का पैर सिसर जाता है और वो सिधा नदी में जागेती है राणी बार बार नदी से निकलने की कोशिश कर रही थी लेकिन उन्हें तैरना नहीं आता था इसकी वज़ा से वो नदी से बाहर नहीं निकल पा रही थी रानी बार-बार कोशिश करके ठक जाती है क्योंकि उसकी मदद करने वाला वहाँ पर कोई भी नहीं था खे भगवान अब मैं क्या करूँ? मैं नदी से बाहर कैसे निकलूँ? वहाँ मेरी बच्ची अकेली खड़ी है और यहाँ में जिन्दगी और मौत के बीच लड़ रही हूँ कुछ दूरी पर खड़ी छोटी सी राजकुमारी महिक रानी को देख रही होती है अपनी मा को इस तरह मुशीबत में देख कर राजकुमारी महिक भी रो पड़ती है महिक अपनी मा को बचारी के लिए नदी की तरह बढ़ती है लेकिन तभी रानी समायरा कहती है नहीं महिक बेटा तुम यहां मत आना यहां खत्रा है मेरी बच्ची तुम जल्दी पर महल में चली जाओ अपनी मा के माना करने के बाद महिक एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाती है और रानी समायरा संगर्ष हार जाती है और नदी में बहते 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 बहत दूर तक चली जाती है महिक भागते भागते महल में जाती है पिता जी मा नदी में बह रही है अब जाओ और उन्हें अभी के अभी लेकर आओ मा की बिना में नहीं रह पाऊंगी पिता जी राजा अपने सिपाहियों के साथ नदी के बास जाते हैं लेकिन उन्हें राणी समायरा कहीं भी नजर नहीं आती है राजा बहुत देर तक राणी को ढूंडते रहते हैं लेकिन राणी कहीं भी नहीं मिलते राजा निराशोकर अपने महल वापस लोटाते हैं तभी राजकुमारी पोचती है पिताजी आप माँ को लेनी जाये तेरा फिर माँ का है पिताजी मुझे बहुत भूख लग रही है इसलिए मुझे माँ के हाथों से ही खाना खाना है राजा राजकुमारी को कोई भी जवाब नहीं देते हैं और उदास वोकर महा से चले जाते हैं महल में हर तरफ उदासी छा गई थी राजा प्रताप सिंग कुछ दिलों तक उदास रहते हैं लेकिन वो खुद को समझा लेते हैं वही दूसरी तरफ महत का रो रोकर बुरा हाल था अपनी बेटी की ऐसी हारत देखकर राजा प्रताप सिंग दूसरी शादी करने का फैसला करते हैं कुछ दिलों बाद राजा प्रताप सिंग गायतरी नाम की एक औरत से दूसरी शादी कर लेते हैं और उससे महल में ले आते हैं राजा राजकुमारी महक से कहते हैं राजकुमारी महक ये आपकी नई मा है बेटा आज से ये आपका ध्यान रखेंगी क्या सच में ये नई मा मेरा अच्छे से खयाल लखेंगी, मुझे मारेंगी तो नहीं ना तबी गायतरी बोलती है नहीं नहीं राजकुमारी, मैं आपको बिल्कुल मा जैसा प्यार दूंगी, आपका पूरा खयाल लखूंगी मैं कुछ दिनों तक गायतरी राजकुमारी महक से बहुत अच्छा वैभार करती है लेकिन उसके बाद वो अपना असली रोग दिखाना शिरू कर देती है गायतरी समय से राजकुमारी महक को खाना नहीं देती थी और उसका बिल्कुल भिद्यान नहीं रखती थी यहां तक की गायत्री अपने काम भी राजकुमारी महट से ही करवाती थी एक दिन गायत्री राजा से कहती है राजकुमारी महट तो बहुत ही शरारती है यहां सारा दिन महल में उच्छल कूट करती रहती है इनकी वज़ा से तो मैं सो भी नहीं पाती राजकुमारी मेरी एक बाद भी नहीं सुनती है गायतरी की बाद सुनकर राजा राजकुमारी से कहते हैं राजकुमारी अपनी मा की बाद सुना करो बेटा ये जो बोलती है आपके अच्छे के लिए ही तो बोलती है राजा के वहां से जाने के बाद काईतरी राजकुमारी महग को एक दोरदार ठप्पड लगा देती है राजकुमारी महग चुपचा पे सब सहन कर रही होती है कुछ देर बाद महग बोलती है पिताजी तो कह रहे थे कि आप मेरी मा हो और मेरा बहुत अच्छे से खयाल लगोगी लेकिन आप कैसे मा हो मेरी मा मुझे कभी नहीं मारती थी वो तो मुझे हमेशा अपनी जान से भी साधा प्यार करती थी अगर मैं कोई गलती करती थी तो वो मुझे माँ भी करती थी तुझे अपनी मा की बहुत याद आ रही है ना हाँ आ रही है रोज आती है मुझे अपनी माँ की याद ठीक है मैं तुझे तेरी मा के पास पहुचा देती हूँ वहाँ तुझे मा का असली प्यार मिलेगा, इसके लिए तुझे मरना पड़ेगा एतने में एक आवाज आती है, और वो आवाज रानी समाय राकी होती है मेरे जीते जी, मेरी बच्ची का कोई बाल भीबाका नहीं कर सकता राजकुमारी महेक पीछे मुड़कर देखती हैं, और अपनी मा को देखकर वो बहुत ही जादा खुश होती है मा, आप आ जई मा, मेरी मा आ जई, आप एतने दिनों तक कहा थी मा मेरी प्यारी बच्ची, मैं मौत के जबडे में जाकर वापस आई हूँ उस दिन एक मच्चवारी ने मुझे बचा लिया था, मैं कुछ दिन तक उसके घर में ही थी, और उसी ने मेरा इलाज करवाया था अब आप आ गई हो न मा, अब आम फिस से हशी खुशी से रहने लगेंगे तभी वहाँ पर राजा प्रताप सिंह आती है, महर के मंधरी और राजा के करीबी राजा को गाहित्री की अस्नियप के बारे में पताती है कि वो किस तरह से राजकुमारी महर से बुरा वयवहार करती है, और दिन रात उससे बहुत काम करवाया करती है मेरी बच्ची मुझे सारी असलियत के बारे में पता चल चुका है अब आपको सौतेली मा का नहीं बलके अपनी असली मा का प्यार मिलेगा राजकुमारी महिक अपनी मा को फिल से पाकर खुशी से नाचने लगती है उस दिन के बाद से चिल से महर में सब कुछ ठीक हो जाता है और सब हशी खुशी से रहने लगती है